lovekesh kataria को वीकेंड का वार में बुरे तरीके से टारगेट किया गया है दोस्तों, उनकी ऑडियंस को लेके। चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं aditi sharma. तो दोस्तों, lovekesh kataria से जबरदस्ती ये बुलवाया गया कि ये बोलो कि एल्विश का कोई भी फैन उन्हें सपोर्ट ना करे और उन्हें उनके कंटेंट के हिसाब से जज करे, उनको जो है फिलहाल कोई भी सपोर्ट एल्विश यादव के फैन से नहीं आना चाहिए। तो आखिरकार क्या किसी भी प्लेटफॉर्म का ये तुक बनता है कि इस तरीके से किसी कंटेस्टेंट को या किसी फैंडम को कहा जाए? यहाँ पे सबसे बड़ी चीज ये है कि ये तो ऑडियंस की अपनी मर्जी की बात है, ऑडियंस अपनी मर्जी की मालिक है कि उन्हें किसे सपोर्ट करना है, उन्हें किसे वोट करना है, उन्हें किसे क्रिटिसाइज करना है, वो किसे पसंद करे ना पसंद करे। क्या अब ये भी बिग बॉस डिसाइड करेंगे कि किसको किसको सपोर्ट करना है और किसको किसको नहीं सपोर्ट करना है? ये मुझे बहुत ही अजीब चीज लगी कि इस तरीके से जो है एल्विश यादव और एल्विश आर्मी को एक किस्म से डिसरिस्पेक्ट किया गया कि भैया जो है lovekesh kataria को सपोर्ट करने की जरूरत नहीं, और lovekesh kataria को जबरदस्ती ये चीज बोलनी पड़ी, और बोलनी इसलिए पड़ी क्योंकि भाई सामने एक रिस्पेक्टेड पर्सन खड़े हैं। लवकेश का यही कहना था कि मेरे पेरेंट्स को ये चीज बुरी लगती है अगर मैं अनिल कपूर सर की बात नहीं मानता क्योंकि वो मुझसे बड़े हैं, लेकिन मैं उनकी चीजों से, उनकी बातों से अग्री नहीं करता हूं। तो ये सबसे डिसरिस्पेक्टफुल था एक किस्म से, आप अपने ही एक सीजन के विनर की और उसकी ऑडियंस की डिसरिस्पेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पे अगर उन्होंने lovekesh kataria को चूज किया है तो ये उनकी मर्जी है, और ये बाकी जो भी न्यूट्रल ऑडियंस जो चूज कर रही है लवकेश को, ये उनकी मर्जी है। अगर आप ये डिसाइड करने लगे कि कौन किसको सपोर्ट करेगा तो फिर तो कैसे चल पाएगा ये शो। तो ऑडियंस को टीज करने का ये सबसे बुरा तरीका था। आप सभी को क्या लगता है इसमें कमेंट्स में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।